कि नमस्कार राज्य सिच्छा सोद्ध प्रसिच्छन परशद पटना में आपका स्वागत है प्यारे बच्चों हम लोग विज्ञान विशे में का पाठ तीन में अनु एवं परमानु पढ़ रहे हैं और इसी को आगे बढ़ाते हुए आज हम लोग कुछ रासायनिक सुद्र किस प्रकार से लिखे जाते हैं इस पर कुछ चर्चा करते हैं कि जैसा कि बच्चों आप लोग को मैंने बता चुका है रासाइणिक सुत्र लिखने के लिए विझिन्य थत्व के प्रतीक और इनके संजोजक्ता की जानकारी होनी आवशक है तो प्रतीकों और संजोजक्ता के बारे में जानकारी आपने पिछली कछे में लिया उन जानकारियों के सहायता से आज हम लोग कुछ योगिकों के रासायनिक सुत्र लिखने की चर्चा करते हैं तो देखिए आप लोग ध्यान से कि किस प्रकार से रासायनिक सुत्र लिखा जाता है और साइनिक सुत्र लिखना बहुत ही आसान है और एक-एक करके यहां पर हम उदाहरन देते हैं, यहां पर हमने चाही योगिकों का नाम लिखा है, देखे यह योगिक है hydrogen chloride, hydrogen sulfide, carbon tetracl chloride, magnesium chloride, aluminium oxide और calcium oxide तो प्यारे बच्चो आपको इनका सुत्र लिखने के लिए तत्वों के प्रतीकों और उनकी संजोजक्ता की जानकारी रहनी चाहिए अगर आप इसमें कुछ भूल रहे हैं तो पिछले वीडियो को देख कर अपनी यादे ताजा कर लीजे और आएए देखते हैं किस प्रकार से लिखते हैं रासाइनिक सुत्र लिखने के लिए सबसे पहले हम तत्व को पहचानेंगे तो हम तत्व लिखेंगे यह hydrogen तत्व है और यह chlorine तत्व है अब इनकी हमें संजोजक्ता लिखती है संजोजक्ता क्या होता है बच्चों संजोजक्ता पिछली कच्छा में बताया है संजोजक्ता एक प्रकार से मान लेते हैं हम ऐसे समझ सकते हैं कि तत्वों के हाथ हैं बीसे मनुश्य के दो हाथ है यह वकक्तोपर्स के आठ हात होते हैं इसी प्रेकार से अलग अलग टत्वों के संजोजक्ता अलग होती है तो हाइडरोजन की संजोजक्ता एक है और क्लॉरीन की भी संजोजगता एक ये बहुत ही एक साधारन सा योगिक है हाईड्रोजनक्लॉराइड इसलिए यहाँ आपको बहुत ही आसानी से समझ में आएगा तो पहला step में हमने तत्व का नाम लिख लिया उनका संकेत लिख लिया जैसे hydrogen chloride के लिए hydrogen का नाम लिखा और chlorine उसमें है तो chlorine का संकेत बता दिया लिख दिया है है यहाँ पर संजोज़त्ता एक-एक है अगले step में इसे तिरिछा गुना हम करते हैं इसे तिरिछा गुना करते हैं तो तिरिछा गुना करने के पास्चाथ हम क्या लिख सकते हैं बच्चो H और किससे गुना हुआ एक से अलजेबरा की तरह इसको नहीं लिखना है गनित की जैसा नहीं लिखना है चुकि हम chemistry में पढ़ रहे हैं इसलिए इसको थोड़ी से अलग तरीके से इसको समझेंगे हम लोग तो hydrogen और इससे तिरिछा गुना हुआ 1 chlorine इससे भी तिरिछा गुना हुआ 1 परन्तु यहां पर दोनों की संजोजक्ता 1-1 है और हम कुछ नहीं भी लिखते हैं तो हमें यहां पता राता है कि एक छिपा हुआ है इसलिए हम इसका सुत्र hydrogen chloride का सुत्र H1Cl1 ना लिखके साधारन से HCl लिखेंगे तो बच्चों यह क्या हो गया hydrogen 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 chloride का सुत्र हो गया hydrogen chloride का सुत्र तो देखा आपने बच्चों कि किस तरीके से बहुत ही आसान step में हम किसी भी योगिक का सुत्र लिख सकते हैं आइए दूसरा लिखते हैं hydrogen sulfide पुना यहां पर हम तत्व लिखेंगे तत्व हमारा है hydrogen और क्या है sulfide लग रहा है यानि कि दूसरा तत्व हमारा sulfur है बेलकुल सही अब हमें उनकी संजोजक्ता लिखना है तो फिर से हम संजोजक्ता लिखेंगे शुरुआत में बच्चों थोड़ी हम step by step लिखेंगे बाद में जब आप इसमें महारत हासिल कर लेंगे तो यह तत्व संजोज संजोजक्ता यह सब बार बार लिखने की जुरूत नहीं है अभी हम समझाने के लिए इसे बार बार दो तीन बार लिखेंगे ताकि आपको अच्छे तरीके से यह अस्मरन हो जाए तो hydrogen की संजोजक्ता कितनी है एक बिल्गुल सही क्योंकि उपर में भी आपने देखा कि एक लिखा था मैंने और सलफर की संजोजक्ता कितनी हो जाएगी बच्चों सलफर की संजोजक्ता हो जाती है दो यह संजोजक्ता कुछ आपको याद करना होगा इसके लिए पिछले slides में पिछले class में मैंने पताया था उन स्लाइड्स को वीडियो को देखकर आप संजोजक्ता उस्मर रखेंगे इससे आपको सुभी दाओगी अब अगले चरण में क्या करना है तरिछागुना करना है तो इसको भी तरिछागुना कर देंगे और हम यहां पर हाइड्रोजन दो हो गया और एस अब एक यहां पर हम नहीं लिखेंगे क्योंकि एक हमारा छिपा हुआ है इसलिए एच्टू एस हाइड्रोजन सलफाइड का सुत्र हो गया हाइड्रोजन सलफाइड का सुत्र समझ में आ रहे हैं बच्चों इसी प्रकार से हम तीसरा भी कार्बन टेट्रक्लोराइड भी लिखते हैं तो कार्बन टेट्रक्लोराइड के लिए आए बच्चों यहां पर हम समझते हैं कार्बन टेट्रक्लोराइड के बारे में तत्व कार्बन टेट्रक्लोराइड में तत्व कौन से हो जाएंगे हमारे तो कार्बन हो जाएंगे औ और क्लोरीन की संज़चकता कितनी है बच्चो ग्लोरीन की संज़चकता 1 बहुत अच्छा तो हम इसे फिर से तिर चागुना करेंगे और C 1 है बच्चो तो 1 नहीं लिखेंगे क्योंकि 1 छुपा हुआ है और CL लिखेंगे और यह 4 है तो यह लिखेंगे CCL4 यह सुत्र हो गया किसका कार्बन कार्बन टेट्रा टेट्रा क्लो राइड अच्छा नाम हमने टेट्रा क्यों लिया बच्छो क्योंकि 4 को ग्रिक के भावसा में टेट्रा कहते हैं एक होगा तो मोनू, दो हो जाएगा तो डाई, तीन होगा, ट्राइ, चार, टेट्रा, पाच होगे, पेंटा, छे में, हेक्सा, इसी तरीके से आगे भी आप लोग सिखते चले जाएगे दीरे दीरे पढ़ते पढ़ते यह सब बाते भी आपको आसानी से समझ में आने लगी तो कार्वन टेट्राइड का सूत्र होगया ccl4 carbon tetra chloride उसी तरीके से हम अगला भी देख सकते हैं magnesium chloride है तो magnesium chloride का भी हम सुत्र लिख सकते हैं आईए हम नीचे लिखने की कोशिस करते हैं magnesium chloride तो magnesium क्या हो गया संकेत mg और chloride है यानि कि CL होगा बिल्कुल सही magnesium की संजोजगता कितनी है magnesium की संजोजगता है दो chlorine की संजोजगता कितनी है chlorine की संजोजगता है एक अब हमें क्या करना है तिरशा गुना करना है बिल्कुल सही इसको भी इससे गुना कर देते हैं बहुत अच्छा अब इसको हम यहां पर लिखेंगे Mg क्या एक लिखेंगे नहीं नहीं लिखना है क्योंकि एक छुपा हुआ है और Cl लिखेंगे और दो लिखेंगे तो MgCl2 MgCl2 आपका किसका formula हो गया magnesium chloride का उसी प्रकार से बच्चो हम लोग aluminium oxide का formula भी लिख सकते हैं चलिए यहीं पर हम formula लिख लेते हैं aluminium oxide का, तो aluminium में aluminium हो गया और oxide में oxygen हो जाता है aluminium की valency, aluminium की valency हो जाती है 3 और oxygen की valency हो जाती है 2 तो यहाँ भी तिरच्छा गुना करेंगे हम लोग समझ रहे ना बार-बार हम लोग को यह तत्व संजोजकता यह इस तरीके से हम लोग को अगर कहीं परिच्छा में आता है कोई लिखने के लिए है तो समझने के लिए समझाने के लिए उसे लिखेंगे लेकिन बार-बार उपयोग में लाने के लिए हम हर बार ऐसे नहीं लिखेंगे शुरुआ तुमें प्राक्टिस करने के लिए इस प्रकार से लिखेंगे और फिर धीरे धीरे उसको हम स्वार्ट मिल आएंगे तो हो गया प्रतीग हो गया ही ओडुनियम का ऑल सापर किसका प्रतीख हो गया औक τηन का अ से बिल्कुल सही आपका एलमॉनियम औक्साइड का देखिया फर्मूला आ गया ल्टू-बारी इसी प्रकार से कैल्सियम औक्साइड का आप बता सकते हैं चलिए ठीक है आप लिखने को कशिस कीजिए तो क्या है इसमें कैल्सियम है तो कैल्सियम हमने हमने लिख दिया ठीक है oxide यानि कि oxygen होगा तो oxygen को हमने लिख दिया कैल्सियम की वैलेंसी कितनी है दो ऑक्सिजन की वैलेंसी कितनी है दो अब इसको यहां से इस तरीके से किया अब यहां पर एक बात ध्यान देने वाले एक बच्चे ने लिखा सर सी एटू ओ टू लिखते हैं और एक बच्चे ने कहा सर इसको हम लोग लिखते अब आप देखिये वाच्चो मैं ने बताया उसके अनुसार सी एटू ओ टू बिल्कुल सही था जो कॉंसेट्ट मैंने आपको बताया उसके अनुसार आपनी बिल्कुल सही लिखा लेकिन अब यहांँ पर कुछ और बातें आपको ध। धियान रखनी हैं। जब दोनों की वैलंसी समान हो जाती है तो उनकी को हम खता देते हैं, उसमें नहीं लिखते हैं। इसलिए दो यहां से भी खतम हो जाएगा और और सी यह ओ इसका फ़ॉर्मुला हो जाएगा। से सी एओ हो जाएगा सी एटू ओटू लिखना उचित नहीं है समझ में आई बच्चो चलिए कुछ और भी अलग-अलग योगी को के उदारन हम देखते हैं और देखते हैं नई बाते सीखते हैं कि किस तरीके से उनका भी सुत्र लिखा जाता है कि तो आये बच्चो कुछ हम लोग और भी योगी को के सुत्र लिखने का प्रयास करें अब यहां पर है sodium nitrate तो ध्यान देने की बात है sodium तो तत्व है sodium का परतीक भी मैंने बताया आपको याद भी हो गया होगा एन ए सोडियम का परतीक है बेलकुल सही लेकिन नाइट्रेट एक अपने आप में योगिक है अब तत्वों को तो अभी तक हम लोग लिख रहा है थे उनके संकेत यहां पर तो नाइट्रेट योगिक आ गया तब क्या खरें तो हमें कुछ योगिकों के भी जो सुत्र है उन्ह की भी हमें ध्यान रखनी होगी तो चलिए देखिये किस प्रकार से लिखा जाता है तो सोडियम का संकेत इन ए लिख देंगे और नाइट्रेट इन ओ त्री है नाइट्रेट इन ओ थ्री है अब इस पर सोडियम की संजोजकता देखें तो वन है और नाइट्रेट का भी वन है लेकिन यहां पर ध्यान देने वाली बात है अब संजोजक्ता के साथ साथ हम लोग आवेश का भी ध्यान रखेंगे क्योंकि यह कुछ अलग प्रकार के यौगिक है तो सोडियम की यहां पर और जो संजोजक्ता वन है वह धन आवेशित है जबकि नाइट्रेट की रिन आवेशित है धन आवेशित और रिन आवेशित क्या है इसकी चर्चा पिछले वीडियों में हो चुकी है बहुत सारे परमानु मिलकर जब अनु का निर्मान करते हैं योगिकों का निर्मान करते हैं तो वे अनु दो प्रकार के होते हैं या तो अनु उदासीन होते हैं या अनु आवेशित होते हैं और यदि अनु आवेशित हैं तो वो दो प्रकार के होंगे एक धन आवेशित होंगे और एक तो आएए देखते हैं यहां पर सोडियम की संजोजत्ता वन पलस हो गई यह हम कह सकते हैं उस पर सोडियम एन ए पलस के फॉर्म में एन ओ थ्री माइनस के साथ जुटेगा आप धन आवेस और रिन आवेस को यहां पर पलस से और माइनस से दिखाते हैं अगले अस्टेप में इसे हम तिरचा गुना करेंगे तो हमें यहां पर फॉर्मूला मिलेगा इन ए इन ओ थ्री बिल्कुल सही यहां सोडियम नाइट्रेट का फॉर्मूला हो गया है इन ए इन ओ थ्री अब चुकी दोनों की संजोज़क्ता यहां पर वन और यहां पर भी वन थी इसलिए हमें वन वन लिखने की जरुद नहीं हैं समझ रहे हैं आए उसी प्रकार से कालसियम हाइड्रोकसाइड का संजोज़क्त सुत्र लिखने की कोसिस करें तो कैलसियम का संकेत तो बड़ा असान है आपने याद कर लिया CA और हाइड्रोकसाइड कोई तत्व नहीं है यहां यौगिक है और यौगिक भी कैसा है इसमें रिनायन है या इस पर निगेटिव चार्ज है तो यह OH हो जाएगा और OH-1 होता है तो इसका Κालसियम का वैलनसी हम लिखते हैं कैलसियम के वैलनसी 2 हो जाती है और OH की वैलनसी 1 होती है चुकि यह रिनात्मक है इसलिए माईनसी होगा अगर आपको माइनस से परिसानी हो रही है तो आप इससे हटा भी सकते हैं लिखना कोई जरूर नहीं है आप अपने मन में ध्यान रखे कि ये इसकी वैलेंसी माइनस वन होती है ये वन है वैलेंसी जैसे संजोजकता हमने समझाया कि जैसे मनुश्य के दो हाथ होते हैं तो अगर कोई पूछे आपसे कि मानव की वैलेंसी कितनी है तो उसके पास दो हाथ है तो दो हो जाएगी गनेश भगवान की वैलेंसी कितनी हो जाएगी तो उनकी संजोजकता चार हो जाएगी तो आपको संजोजक्ता ध्यान रखना है कि वह कितने लोगों के साथ दोस्ती कर सकता है हाथ पकड़के उसी प्रकार से रसाइन सास्त्र में भी यहाँ पर अलग अलग तत्व के पर्मानों से जुड़ते और अलग अलग प्रकार के योगिक का निर्मान करते हैं आए देखिए कैल्सेयम की संजोजक्ता दो हो गई और हाइड्रॉक्साइड है इसकी भी संज़जक्ता एक हो गई अब क्या करना है हमें हमें तरिछा गुना कर देना है अब यहां पर फिर एक समस्या आई कि कैल्सियम को तो हमने लिख दिया और यह दो से गुना हो गया अब आप पूछेंगे कि सर दो के पास लिखें या एक समस्या आ रही होगी आपको तो इस समस्या के निराकरेंट के लिए हमें इसे ब्रैकेट में डाल देना है और इसे दो लिख देना अर्थात कैल्सियम हाइड्रोकसाइड में कैल्सियम के एक परमानू आएंगे ऑक्सीजन के भी दो परमानू जुड़ेंगे हाइड्रोजन के भी दो परमानू जुड़ेंगे तब मिलकर कैल्सियम हैड्रोकसाइड के एक अनू का निर्मान होगा चलिए बच्चों हम लोग आए सोडियम कार्बोनेट की लिखने की को सोडियम का वन होता है कार्बोनेट का टू हो जाता है वैलेंसी कि तिर्चा गुना कर देंगे क्या जाएगा इन ए टू सी ओ थ्री अब क्या इसको भी ब्रैकेट में डालके वन लिखने की आवशकता है जी नहीं बिल्कुल नहीं क्योंकि वन छिपा हुआ है इसलिए हम वन नहीं लिखेंगे चलिए अमोनियम सलफेट को देखते हैं अमोनियम भी एक आयन योगिक है सलफेट भी एक आयन है तो अमोनियम हो गया इन एच फोर अमोनियम आयन हो गया और सलफेट SO4 इसकी valency हो जाती है 1 और sulfate की valency हो हो जाती है 2 अब देखे इसको गुना करते हैं हम लोग NH4 जैसा था हमने लिख दिया 2 से गुना हुआ तो अब यहां और यहां नहीं करना है बलकि इसे एक bracket में डाल देना है NH4 का होड़ टू और SO4 समझ में आरे है बच्चो ammonium sulfate का NH4 का होड़ टू SO4 चलिए कुछ और जो है आपके किताब में आपके exercise के लिए दिये गए हैं उनका भी हम formula यहां लिखने की कोशिस करते हैं आईए बच्चो देखे sodium oxide तो sodium क्या करें sodium के लिए na लिख दिया हमने और oxide के लिए oxygen है sodium की valency 1 है oxide के valency 2 है बिल्कुल सही तिर्चा गुना कर दिया हमने आ जाएगा in a2 और क्या लिखेंगे बच्चो ओ बिल्कुल सही aluminium chloride का लिखना है अब आप समझ रहे होंगे लिखे मेरे साथ साथ आप पर लिखे aluminium हो गया chloride में यानि कि chlorine है तो cl होगा aluminium के valency कितनी है aluminium के valency 3 है chlorine के valency या संजो जगता संजो जगता कोहीं अंग्रेजी में valency कहते हैं तो कोई बेखते हैं अगर valency बोल रहा है तो आपको समझ जाना उस संजो जगता है तो यहाँ इससे तिर्षा गुना कर दिया हमने और a l c l 3 aluminium chloride बन गया चलिए sodium sulfide का देखिए sodium बहुत असान है na और sulfide यानि कि sulfur है तो इस हो गया sodium के valency 1 sulfur के valency 2 यहाँ तिर्षा गुना हो जाएगा और क्या आजाएगा बच्चो na2s बिल्कुल सही magnesium hydroxide आप लिख सकते हैं बहुत असान है magnesium के लिए mg hydroxide के लिए OH magnesium के valency 2 hydroxide की 1 यहाँ गुना हो गया यहाँ गुना हो गया mg OH का और तू तो इस प्रकार से देखा बच्चो आपने की बहुत सारी ही अलग अलग योगिकों के सुत्र हमने लिखे और यह बहुत असान है इसको लिखने के लिए आपको बस कुछ बातों को ध्यान देनी है तत्व के पर्तिक उनकी संजोज़क्ता अगर योगिक बना है तो उनके पर्तिक क्या है उनके आवेशत कन कितना है कितना उन पर आवेश है इन बातों को अगर आप ध्यान रखेंगे तो बहुत ही आसानी से आप किसी भी योगिक के सुत्र लिख सकते हैं कि आये बचो अब आप लोग को कुछ ह कि सुत्र दिये गये हैं उनके रासाइनिक नाम लिखना सिखाते हैं अभी तक आपने क्या कर रहा था रासाइनिक नाम दिये गये थे आप उनके बहुत-ासान सबसे पहले दिये गए सुत्र में से हमें तत्वों को या फिर योगी के जो उनके साथ है उनको पहचानना होगा तो आएए पहला हम शुरू करते हैं अब देखें उल्टा हम चलते हैं यहाँ पर अल्मुनियम होगा बिलकुल सही और सलफेट होगा एस ओफोर ठीक अब तिर्चा गुना कर रहे थे यानि कि यह उतर के यहाँ चलाएगा और यह उतर के यहाँ चलाएगा ठीक अब इसका नाम हम यहाँ से देख रहे हैं यह aluminium है और यह sulphate है इसलिए इसका नाम क्या हो जाएगा aluminium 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 sulphate तो इस प्रकार से देखा आपने कि जिस सुत्र लिखने में हम पहले परतीक लिख रहे थे फिर उसके संजोजक्ता को लिख रहे थे यहां पर उसे ठीक उल्टे करम में तोड़ देना है तोड़ के अलग कर लेना है शुरुआत के लिए जब आप धीरे धीरे अभ्यस्त हो जाएंगे तो ऐसा भी करने की जुरूत नहीं है आप सिर्फ और सिर्फ नाम देखकर उसके नाम को तत्वों के पहचान कर योगिकों के पहचान कर उसके नाम लिख सकते हैं चलिए दूसरा देखते हैं CACL2 यह हमारा योगिक का फार्मूला दिया हुआ है तो नाम आप पहचान रहे होंगे CACL2 यानि की कलोरीन है इसलिए इसका नाम हो जाएगा कलोराइड अब कोई बच्चा इसका नाम दे सकता है सर यह कैलसियम है और यह कलोरीन है तो इसका नाम कैलसियम कलोरीन क्यों नहीं हुआ प्रस्णाती है कि सर इसका नाम कैलसियम क्लोरीन क्यों नहीं हुआ तो बच्चो इसको जब हम तोड़ेंगे तो देखते हैं कि इस पर किस प्रकार से कौन से चार्ज है तो कैलसियम पर 2 प्लस चार्ज है और C-L पर 1 माइनस चार्ज है हैं अब जब माइनेस चार्ज आ गया तो इसका नाम क्लोरीन न रह बुक पर अलग किजिए यह potassium हो गया बिल्कुल सही यह SO4 एक साथ जाएगा क्योंकि यह एक sulphate ion है इसका नाम है SO4 का नाम SO4 एक आयन है इसका नाम SO4 2 माइनस होता है sulphate ion होता है इसका नाम sulphate ion है तो SO4 को अलग-अलग हम नहीं करेंगे ध्यान रखना है sulphur को oxygen को अलग-अलग नहीं करेंगे यह एक sulphate ion एक योगिक है और potassium इसमें अलग है तो यहाँ पर sulphate की संजोजक्ता 2 हो जाएगी potassium की एक है यहाँ पर इस संजोजक्ता को हम छोड़ देंगे यहाँ पर potassium है और sulphate है तो हम इसका नाम क्या देंगे इसका नाम देंगे potassium potassium sulphate है चलिए इसी प्रकार से इसका नाम भी आप लोग कोशिश कर सकते हैं कोशिश कीजिए देखिए बहुत असान है क्या-क्या है इसमें लिखा हुआ calcium है और CO3 है CO3 तो जिस प्रकार से sulphate आयन था उसी तरह से CO3 2- इसको हम लोग carbonate iron कहते है क्या कहते है carbonate iron ठीक है पिछले का अच्छा में मैंने इस सब के बारे में विस्तार से चर्चा किया है अगर आपको इसमें कहीं दिक्कत हो रही है तो पिछले वीडियो देखे उसमें आपको समझ में आएगी ऐसा बात है तो यहां पर चलिए अलग-अलग इसको carbonate की वी बैलेंसी दो इसलिए दो दो यहां पर छिप गया था तो इससे हटा देना है और नाम हमारा हो जाएगा क्या इसका नाम हो जाएगा calcium calcium पताइए और co3 है तो carbonate तो इस प्रकार से बच्चो हमने आज बहुत सारे योगिकों के सुत्र लिखना सीखा और दिये गए सुत्र से उनके नाम लिखना भी सिखा आप practice करिए अपने किताब को पढ़िए देखे उसमें भी बहुत सारे योगिकों के नाम उनके सुत्र दिये गए हैं आप पढ़ने के दौरान उन्हें छाट कर अलग करके लिखे धीरे धीरे आप अभ्यास करेंगे तो आप रासाइनिक योगिकों के सुत्र लिखना सुत्र से उनके नाम लिखना बहुत आसानी से सिख जाएंगे तो बच्चों आज के लिए वीडियो में इतना ही मिलते ह हैं अगले वीडियो के साथ तब तक के लिए पढ़ते रहिए उसक्राबते रहिए धन्यवाद